हेलो डीएवियंस, मेरा नाम है Manish, welcome to DAV Guru. आज हम लोग क्लास फाइव का Social Science पढ़ने वाले हैं, चैप्टर नंबर टू, जिसमें कि हमें Human Migration के बारे में डिटेल में पढ़ना है। एक्सप्लेनेशन आप पूरा देखिएगा क्योंकि एग्जाम में चैप्टर के बीच से जो क्वेश्चन पूछा जाता है उनको सॉल्व करने के लिए चैप्टर को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी क्लास के ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट्स का वीडियोज़ आपको DAV GURU पर मिल जाएगा। उनको देखने के लिए सिंपली आपको यूट्यूब पर DAV GURU search करके इस चैनल पर आ जाना है। उसके बाद आपको PLAYLIST में जाना है, जहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस का वीडियोस मिल जाएगा और यहां से आप अपने क्लास के वीडियोस को बिल्कुल फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए ताकि आपके क्लास के हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले ब्रेन मैपिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इससे हमें पता चलता है कि चैप्टर में कौन-कौन सा टॉपिक्स है जो कि हमें पढ़ना है। इस चैप्टर में सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे। उसके बाद माइग्रेशन के बारे में हमें पढ़ना है कि ओल्डन टाइम्स में, पुराने समय में माइग्रेशन के बारे में लोगों का क्या सोचना था। माइग्रेशन का मतलब अभी बस आप इतना समझ लीजिए कि जो लोग एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं ना, उसी को माइग्रेशन बोलते हैं। उसके बाद टाइप्स ऑफ माइग्रेशन के बारे में हमें पढ़ना है कि माइग्रेशन कितने तरह का हो सकता है। उसके बाद हार्डशिप्स के बारे में हमें पढ़ना है कि जब भी माइग्रेशन होता है तो माइग्रेंट्स के साथ, लोगों के साथ क्या-क्या प्रॉब्लम्स आता है। उसके बाद जॉय ऑफ माइग्रेशन के बारे में हमें पढ़ना है कि माइग्रेशन से खुशियाँ भी आती है बहुत सारे लोगों के जीवन में। सबसे अंतिम में हमें एनिमल माइग्रेशन के बारे में पढ़ना है कि एनिमल्स भी माइग्रेट करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। और इस तरह से इतना सारा टॉपिक पढ़ने के बाद ये पूरा चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। इससे पहले कि माइग्रेशन का डेफिनेशन हम लोग देखें, पहले पिक्चर के थ्रू आप देखिए, इसको फील कीजिए कि माइग्रेशन आखिर होता क्या है। यहाँ पर पिक्चर में देखिए कि पूरा फैमिली एक साथ कहीं पर जा रहा है, बैलगाड़ी पर सारा सामान लोडेड है, बच्चा है, उसकी मम्मी है, पूरा फैमिली एक साथ कहीं जा रहा है। बस इसी चीज़ को हम लोग माइग्रेशन बोलते हैं। माइग्रेशन बहुत तरह का हो सकता है, इसका डेफिनेशन भी हम लोग देखेंगे और इसके टाइप्स भी हम लोग देखेंगे इस चैप्टर में। माइग्रेशन is the systematic और regular movement of people from one place to another. Migration का मतलब क्या हुआ? एक सिस्टमेटिक मूवमेंट जब होता है, जब लोग एक सिस्टमेटिक तरीके से एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, उसी चीज़ को हम लोग माइग्रेशन बोलते हैं। Mankind and migration have been linked to each other since ancient time. पुराने समय से ही, एंशिएंट टाइम से ही लोग माइग्रेट करते आ रहे हैं, लोग एक जगह से दूसरे जगह जाते आ रहे हैं। Human beings would not have continue to exist without migration.
अगर लोग माइग्रेशन नहीं करते, पुराने समय में लोग माइग्रेशन नहीं करते, तो अभी जो पूरे वर्ल्ड में लोगों का पॉपुलेशन फैला हुआ है ऐसा नहीं हो पाता। They moved from one place to another in search of food and shelter. लोग पुराने समय में सिर्फ इसीलिए माइग्रेट करते थे ताकि उनको फूड मिल सके और उनको शेल्टर यानी कि रहने के लिए जगह मिल सके। The settled life began only after the man became a food producer. जब लोगों ने खेती करना शुरू कर दिया, जब लोग फूड प्रोड्यूसर बन गए, उसके बाद ही लोग सेटल्ड लाइफ जीना शुरू किए। उसके पहले लोग क्या करते थे पता है? लोग एक जगह से दूसरे जगह घूमा करते थे, शिकार किया करते थे और खाना जमा किया करते थे जंगलों में से। लेकिन जब उनको खेती करना आ गया, जब वो फूड प्रोड्यूसर बन गए, उसके बाद ही लोग सेटल होके एक ही जगह पर रहना शुरू कर दिए। He started growing crops on a piece of land. उन्होंने ज़मीन के एक टुकड़े पर फसल उगाना शुरू कर दिया। Till the soil was fertile. जब तक मिट्टी उपजाऊ रहती थी तब तक उस पर वो लोग फसल उगाते थे। Then he would abandon it and move to a new piece of land. जब मिट्टी की उपजाऊ शक्ति खत्म हो जाती थी तो लोग उस ज़मीन को अबेंडन कर देते थे, छोड़ देते थे और उसके बाद एक नए ज़मीन के टुकड़े पर खेती करना शुरू कर देते थे। This type of practice of growing crops was known as shifting agriculture. इसी तरह से फसल उगाने को शिफ्टिंग एग्रीकल्चर कहा जाता था। अब तक हमने जितना पढ़ा इसमें दो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन निकल कर आता है जो कि आपको याद रखना है। एक तो है माइग्रेशन का डेफिनेशन, जिसके लिए आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा लिखना पड़ेगा। दूसरा है शिफ्टिंग एग्रीकल्चर का डेफिनेशन, जिसके लिए आपको ये पूरा लिखना पड़ेगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक एंड तक। एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर थोड़ा सा एडिट कर देना है, ही के जगह पर आपको ह्यूमन यूज़ करना है, क्योंकि ही तो प्रोनाउन है। जब हम लोग स्टार्ट करेंगे तो एक नाउन के साथ स्टार्ट करेंगे तभी तो हम लोग का आंसर कंप्लीट होगा ना, इसीलिए ही के जगह पर ह्यूमन यूज़ करना है। उसके बाद सेम टू सेम ऐसे हमें लिख देना है। इस वाले डू you know में माइग्रेशन को एनिमल्स के टर्म में डिफाइन किया गया है। एनिमल्स भी माइग्रेट करते हैं, एनिमल्स भी एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं कई रीजन से, और इसको डिफाइन करने के लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, ध्यान से समझिए। In reference to animals, migration implies their movement from one region to one region और habitat to another to breed, grow, find food और अवॉइड कोल्ड और हॉट वेदर। एनिमल्स के माइग्रेशन का मतलब हुआ एनिमल्स का मूवमेंट एक रीजन से या एक हैबिटेट से दूसरे रीजन और दूसरे हैबिटेट की तरफ। एनिमल्स कई रीजन से माइग्रेट करते हैं। जब उनके ब्रीडिंग का समय होता है, नए बच्चों को जन्म देने का समय होता है, तो प्रॉपर कंडीशन पाने के लिए एनिमल्स एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। उसके अलावा एनिमल्स को ग्रो करने में भी माइग्रेशन हेल्प करता है। एनिमल्स को फूड फाइंड करने के लिए, भोजन प्राप्त करने के लिए भी माइग्रेशन करना पड़ता है, एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता है। उसके अलावा कोल्ड या हॉट वेदर से बचने के लिए भी एनिमल्स माइग्रेट करते हैं।
हमारा नेक्स्ट टॉपिक है माइग्रेशन इन ओल्डन टाइम्स। पुराने समय में माइग्रेशन कैसे होता था और माइग्रेशन के बारे में लोगों का क्या सोचना था, उसके बारे में यहाँ पर हम लोग को डिटेल में जानना है। पुराने समय में जब माइग्रेशन होता था तो लोग ज़्यादा दूर नहीं जा पाते थे, एक लिमिटेड एरिया के अंदर में ही रहते थे, क्योंकि उस समय कोई भी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट नहीं था। आज के समय में अगर हमें माइग्रेट करना होता है तो हम लोग आसानी से बस या ट्रेन को यूज़ कर लेते हैं, बहुत सारा सामान उठा कर ले जाते हैं और एक जगह से दूसरे जगह आसानी से शिफ्ट हो जाते हैं। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, इसीलिए एक लिमिटेड एरिया के अंदर में ही लोगों को माइग्रेट करना पड़ता था। बहुत कम दूर तक लोग माइग्रेट कर पाते थे। People had to walk और कैरी देयर गुड्स। लोगों को चलकर एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ता था और अपना सामान खुद से ढोना पड़ता था। They were scared to travel for far away places due to difficulties, many myths and superstitions. आपको ये सुनकर अजीब लगेगा कि पुराने समय में माइग्रेट करने में लोग डरते थे, एक जगह से दूसरे जगह जाना नहीं चाहते थे। उसका एक रीज़न तो ये था कि डिफ़िकल्टीज बहुत ज़्यादा थी, परेशानी बहुत ज़्यादा होती थी अगर आपको माइग्रेट करना है तो। इसके अलावा कुछ झूठी कहानियों और अंधविश्वास के कारण भी लोग एक जगह से दूसरे जगह जाने में डरते थे। वो कहानियाँ क्या थी, वो अंधविश्वास क्या थे, उसके बारे में इस वाले डू you know में बताया गया है, हम लोग पढ़ेंगे इसको। This type of orthodox thinking underwent a great change with education, logical thinking and contact with other countries. Orthodox thinking का मतलब होता है पुरानी सोच, जिसके कारण लोग एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करने से डरते थे। समय के साथ साथ ऐसी सोच खत्म होती गई। लोगों को एजुकेशन मिलने के कारण, लोगों को शिक्षा मिलने के कारण, लोगों ने लॉजिकली सोचना शुरू कर दिया था इसके कारण, और लोगों का दूसरे कंट्रीज के साथ कांटेक्ट बनने लगा था इसके कारण। ड्यूरिंग द ब्रिटिश पीरियड, अंग्रेजों के समय Indians were encourage to migrate. Indians को माइग्रेट करने के लिए इनकरेज किया जाता था। सेटल और work in the colonies under British control. अंग्रेजों का बहुत सारा कॉलोनी दुनिया के कई देशों में था, इसीलिए वो लोग इंडियंस को इनकरेज करते थे कि लोग यहाँ से माइग्रेट करके उनके कॉलोनी में जाकर सेटल हो जाएं और वहीं पर रहकर काम करें। Many Indians signed agreement to go abroad for a fix time. बहुत सारे इंडियंस ने एक फिक्स टाइम के लिए विदेश में रहने के लिए एग्रीमेंट भी साइन किया था। They had the choice to come back और परमानेंटली सेटल इन फॉरेन लैंड्स। उनको ऐसा चॉइस दिया जाता था कि उनका अगर मन करे तो वापस भी आ सकते हैं और अगर उनका मन करे तो वो विदेश की धरती पर ही बस कर रह सकते हैं। अब चलिए इस वाले डू you know को पढ़ लेते हैं, जिसमें कि हमें बताया गया है कि लोगों के बीच में माइग्रेशन को लेकर क्या-क्या अंधविश्वास था। The orthodox people believe that if you travel across a sea you will lose your caste. पुराने सोच वाले लोगों का कहना था कि अगर आप समुद्र को क्रॉस कर लेते हैं तो आपका कास्ट खत्म हो जाएगा, आपकी जो जाति है ना वो खत्म हो जाएगी। लिटरली ऐसा मानना था उनका। इसका रीज़न भी वो देते थे कि ऐसा वो लोग क्यों कहते हैं।
As according to mythology ocean is resting place of gods. भगवान समुद्र में रहते हैं, वहाँ पर रेस्ट करते हैं, ऐसा उनका मानना था। And hence should not be disturbed, इसीलिए हमें उनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। यहाँ पर ये वाला लाइन इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग कैसे ख़त्म हुआ, उसका क्या-क्या रीज़न था, तो उसको बताने के लिए आप यहाँ तक लिख सकते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है types of migration. Migration mainly दो तरह का हो सकता है, एक होता है वॉलेंटरी माइग्रेशन और एक होता है फोर्स्ड माइग्रेशन। जब लोग अपने मन से माइग्रेट करते हैं तो उसको वॉलेंटरी माइग्रेशन बोला जाता है, और जब लोगों को ज़बरदस्ती किसी कारण से माइग्रेट करना पड़ता है तब उसको फोर्स्ड माइग्रेशन बोला जाता है। Voluntary migration is when people move to another place on their own wish और चॉइस। जब लोग मूव करके नए प्लेस पर चले जाते हैं अपने मन से, अपनी इच्छा से, इसी तरह के माइग्रेशन को हम लोग वॉलेंटरी माइग्रेशन कहते हैं। ऐसा माइग्रेशन कई कारणों से हो सकता है। It may be for better job, अच्छे जॉब के लिए भी लोग माइग्रेट करते हैं। एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ के लिए भी लोग माइग्रेट करते हैं। आप ही का किसी दूसरे स्टेट में अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा तो आपको भी माइग्रेट करना पड़ेगा। और to be close to their family और friends in another village, town, city, state और कंट्री। लोग अपने फैमिली और फ्रेंड्स के नज़दीक रहने के लिए भी माइग्रेट करते हैं। जैसे कि कभी-कभी फैमिली किसी दूसरे विलेज में रहती है या किसी दूसरे टाउन में या किसी दूसरे सिटी, स्टेट या कंट्री में रहती है, तो लोग माइग्रेट करके उनके साथ रहना पसंद करते हैं। बिल्कुल इसी तरह का माइग्रेशन आनंद कपल को भी करना पड़ा, जिसके बारे में इस स्टोरी में बताया गया है। The Anand couple was not happy when their son Hiten was transferred posted to Bengaluru. Anand couple खुश नहीं थे क्योंकि उनके बेटे का ट्रांसफर बेंगलुरु हो गया था, उनको बेंगलुरु जाना पड़ गया था। They miss the grandchildren and were lonely in Patiala. ये अपने पोते पोती को भी मिस करते थे और अकेले पटियाला में रहते थे। Hiten and his wife Avani also miss the companionship and help of their parents. Hiten और अवनी भी अपने पेरेंट्स को मिस करते थे क्योंकि जब सब लोग पटियाला में रहते थे तो इनके पेरेंट्स इनका साथ देते थे और इनकी मदद करते थे। Their two children were upset as they were used to having the grandparents at home when they come back from school. इनके दो बच्चे जो थे ये भी अपसेट थे, ये भी दुखी थे क्योंकि जब ये लोग पटियाला में रहते थे उस समय जब भी स्कूल से आते थे इनके ग्रैंड पेरेंट्स इनके साथ होते थे। So the Anand couple happily migrated to Bengaluru to be with their children. इसीलिए आनंद कपल कहाँ आ गए? बेंगलोर आ गए, खुशी खुशी बेंगलोर आ गए ताकि अपने बच्चों के साथ रह सकें। Look at the picture, Shankar and his friends are going to Punjab. Shankar और उसके दोस्त पंजाब जा रहे हैं, ट्रेन पर बैठे हुए हैं। They work as extra labour during the sowing and harvesting season. Punjab में जब फसल बोया जाता है या फसल को काटा जाता है तो उस समय कुछ एक्स्ट्रा लेबर का जरूरत पड़ता है, इसीलिए ये लोग पंजाब की तरफ जा रहे हैं। This is known as seasonal employment, और इसी चीज़ को सीजनल एम्प्लॉयमेंट कहा जाता है, क्योंकि हर सीज़न में जब भी सोइंग का सीज़न आता है, फसल बोने का सीज़न आता है या हार्वेस्टिंग का सीज़न आता है, फसल काटने का सीज़न आता है, तभी इनको एम्प्लॉयमेंट मिल पाता है। इस वाले डू you know में गुज्जर समुदाय और धनगर समुदाय के बारे में बताया गया है। गुज्जर समुदाय जम्मू एंड कश्मीर में रहती है और धनगर समुदाय महाराष्ट्र के रहने वाले होते हैं। इनको नोमैड्स कहा जाता है क्योंकि ये पूरे साल एक जगह से दूसरे जगह घूमते रहते हैं। They keep moving from one place to another in search of food, water and grazing ground for their herd of sheeps, goats etcetera. ये लोग हमेशा मूव करते रहते हैं एक जगह से दूसरे जगह की तरफ, खाने की खोज में, पानी की खोज में और ग्रेजिंग ग्राउंड, ऐसे ग्राउंड जहां पर ये अपने शिप्स को चरा सकें, अपनी बकरियों को चरा सकें। वॉलेंट्री माइग्रेशन के बारे में हम लोग पढ़ लिए, जब लोग अपने मन से माइग्रेट करते हैं। लेकिन अब हमें फोर्स्ड माइग्रेशन के बारे में पढ़ना है, जब लोगों को ज़बरदस्ती बिना अपने मन के माइग्रेट करना पड़ता है। Forced migration is the movement of a person, family और a large group of people due to natural disaster like flood, earthquake, tsunami etcetera. जब किसी प्राकृतिक आपदा के कारण, जैसे कि बाढ़ हो गया, भूकंप हो गया, सुनामी हो गया, एक पर्सन को या एक फैमिली को या एक लोगों के बहुत बड़े ग्रुप को एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ता है, एक जगह से दूसरे जगह मूव करना पड़ता है, इसी को हम लोग फोर्स्ड माइग्रेशन कहते हैं। Sometimes people are forced to migrate due to man made disasters like fire, drought और टेररिस्ट एक्टिविटीज़। कभी-कभी लोगों को मैन मेड डिजास्टर्स के वजह से भी माइग्रेट करना पड़ता है, जैसे कि अगर कहीं पर आग लग जाती है तो लोगों को सेफ जगह पर माइग्रेट करना पड़ता है। कहीं पर सूखा पड़ जाता है, पानी की कमी हो जाती है तो भी लोगों को माइग्रेट करना पड़ता है। और कहीं पर अगर टेररिस्ट अटैक हो जाता है, पत्थरबाज अगर बढ़ जाते हैं तो भी लोगों को माइग्रेट करना पड़ता है, जैसे कि कश्मीर में हुआ था, हिंदुओं को माइग्रेट करके दूसरे स्टेट्स में भागना पड़ा था। It results in loss of homes and jobs for many people. इसके वजह से बहुत सारे लोगों का होम, बहुत सारे लोगों का घर भी छूट जाता है और बहुत सारे लोगों की नौकरियां भी छूट जाती है। इस वाले डू you know में बताया गया है कि जैसे दाग अच्छे होते हैं वैसे कभी-कभी फोर्स्ड माइग्रेशन भी अच्छा होता है। Some people are forced to migrate due to demolition of illegal colonies. Example के लिए अगर हम लोग अपने ही कंट्री की बात करें तो हमारे कंट्री में बहुत सारे बांग्लादेशी पत्थरबाज इलीगल कॉलोनी बनाकर रह रहे हैं। जब उन पर बुलडोजर चलेगा तो उनको फोर्स माइग्रेशन करना पड़ेगा और वापस उनको अपने कंट्री बांग्लादेश जाना पड़ेगा। फोर्स्ड माइग्रेशन को डिफाइन करने के लिए आप इतना लिख सकते हैं, ये पूरा लाइन आपको याद कर लेना है। आपको ये भी याद रखना है कि फोर्स्ड माइग्रेशन हमारे लिए अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है। जब नेचुरल डिजास्टर या मैन मेड डिजास्टर के कारण माइग्रेशन होता है तो ऐसा फोर्स्ड माइग्रेशन हमारे लिए बुरा होता है, लेकिन इस कंडीशन में अगर माइग्रेशन होता है तो वो हमारे लिए अच्छा होता है।
यहाँ पर एक छोटा सा स्टोरी दिया गया है श्याम का, जिसको फोर्स्ड माइग्रेशन करना पड़ा। Shyam, a blacksmith of Chandausi in Uttar Pradesh, earned money by making tools for the farmers. Shyam नाम का एक लुहार था जो कि उत्तर प्रदेश के चंदौसी नामक गांव में रहता था। वह पैसे कमाया करता था टूल्स बनाकर, औजार बनाकर फार्मर्स के लिए। एक बार क्या होता है, his village was hit by drought, उसके गांव में सूखा पड़ जाता है। The farmers lost their crops, किसान अपना फसल खो देते हैं। There was no work for Shyam, वहाँ पर श्याम के लिए कोई काम नहीं बचता है। He was forced to migrate to Lucknow to earn money to feed his family of 5 members. उसके परिवार में 5 लोग थे, उसको ज़बरदस्ती लखनऊ जाना पड़ता है, माइग्रेट करना पड़ता है ताकि वो अपने परिवार के लिए खाने का जुगाड़ कर सके। ही कैरीज लोड्स, वह सामान उठाता है। वर्क्स इन ढाबास, ढाबा में काम करता है और ऑन कंस्ट्रक्शन साइट, अगर कहीं पर कुछ भी बिल्डिंग या रोड बनता है तो वहाँ पर लेबर का काम करता है। In September 2014 the Kashmir valley was flooded. Kashmir में एक बहुत ही भयानक बाढ़ आया था सितंबर 2014 में, उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। बाढ़ आने का कारण क्या था वो भी बताया गया है। Floods were caused by heavy rains and overflowing of river Jhelum. उस समय वहाँ पर भारी बारिश हुई थी और झेलम नदी में ओवरफ्लो हो जाने के कारण बाढ़ आई थी। It was mainly a man made disaster. इस आपदा का कारण लोग ही थे, लोगों के कारण ही ऐसा हुआ था। क्यों, यहाँ पर बताया गया है। The mountains have become weak due to heavy construction. लोगों ने वहाँ पर बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन करना शुरू कर दिया था कश्मीर में, जिसके कारण से पहाड़ कमज़ोर हो चुके थे। Thousands of people lost their homes, shop, businesses. बहुत सारे लोगों का बहुत कुछ बर्बाद हो गया। लोगों ने अपना घर खो दिया, अपनी दुकानें खो दी और लोगों का बिजनेस भी बर्बाद हो गया। The Indian military and local authorities help the victims. जितने भी पीड़ित लोग थे उनका मदद किया गया। भारत की सेना और लोकल अथॉरिटीज़ ने मिलकर उनकी मदद की। Thousands of people took shelter in relief camps, in mosque and gurdwaras. बहुत सारे कैंप बनाए गए थे जहां पर लोगों को ला ला कर रखा जाता था। They were given food, medicines, clothes etcetera. इन कैंप्स में लोगों को भोजन दिया गया था, मेडिसिन दिया गया था और कपड़े दिए गए थे। हमारा अगला टॉपिक है हार्डशिप्स फेस्ड बाय माइग्रेंट्स। जब भी कोई एक जगह से दूसरे जगह माइग्रेट होके जाता है तो उनको बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। उन्हीं कठिनाइयों के बारे में इस टॉपिक के अंदर में हमें डिटेल में पढ़ना है। The migrants face many problems as they have to move away from their homes and families to other areas. Migrants उन लोगों को कहा जाता है जो कि माइग्रेट होकर एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। इनको कई सारे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं क्योंकि माइग्रेशन के कारण ये अपने फैमिली से, अपने घर से बिछड़ जाते हैं। इनको दूसरे एरियाज में जाना पड़ता है। The labourers move to cities for jobs and better wages. Wages का मतलब हुआ सैलरी।
जो लेबरर्स होते हैं, जो मजदूर होते हैं, उनको सिटी की तरफ माइग्रेट करके जाना पड़ता है ताकि उनको जॉब मिल सके और अच्छा पैसा मिल सके। They have to live without basic amenities like shelter, sanitation और सेफ ड्रिंकिंग वाटर। ऐसे कंडीशन में उनका बेसिक नीड भी फुलफिल नहीं हो पाता है, जैसे कि रहने के लिए ठिकाना भी उनको नहीं मिल पाता है, साफ सफाई तो दूर की बात है, उनको पीने का पानी भी नहीं मिल पाता है। The condition is worse, condition और ख़राब हो जाता है when they migrate with their families, जब उनको अपने फैमिली के साथ माइग्रेट करना पड़ता है। The women have to work hard, महिलाओं को बहुत कठिन काम करना पड़ता है। The children do not get education, बच्चों को शिक्षा भी नहीं मिल पाती है। Many migrants do not get any work, बहुत सारे माइग्रेंट्स को तो काम भी नहीं मिल पाता है। एंड हेंस स्टार्ट बेगिंग, और उसके बाद उनको भीख मांग के अपना जीवन बिताना पड़ता है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जॉय ऑफ माइग्रेशन। माइग्रेशन के कारण कभी-कभी खुशियाँ भी आती है, उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। Migration is like a chain, migration एक चेन की तरह है, एक ऐसा सीरीज है जो कि चलते जाता है। If the first person who migrates sends happily settled information to the, to the loved ones, the other also migrate to the same country. अगर एक आदमी माइग्रेट करके दूसरे कंट्री में जाकर बस जाता है और उसके बाद वो वहाँ से मैसेज करता है कि हम यहाँ पर खुशी-खुशी बस गए हैं, बहुत अच्छा है यहाँ पर, तो बाकी के लोग भी माइग्रेट होकर उसी कंट्री की तरफ चले जाते हैं। Migration brings happiness to many people. Migration के कारण बहुत सारे लोगों के जीवन में खुशियाँ आती है। They see new places, experience climate that suits them, learn about new customs, tradition, cuisines, dresses, dances, music etcetera. जब लोग माइग्रेट करते हैं तो लोगों को नया-नया जगह देखने का मौका मिलता है, लोग नए-नए क्लाइमेट को एक्सपीरियंस करते हैं जो कि उनको सूट भी कर सकता है। लोगों को अलग-अलग रीति रिवाज, अलग-अलग परंपरा, अलग-अलग तरह का खाना, अलग-अलग तरह का ड्रेस, अलग-अलग तरह का डांस और म्यूजिक को फील करने का मौका मिलता है। ये लास्ट वाला लाइन इंपॉर्टेंट है, आप इसको अंडरलाइन करके याद कर लीजिएगा। अब चलिए इस चैप्टर के सबसे अंतिम टॉपिक पर आते हैं जो कि है एनिमल माइग्रेशन। जानवर भी माइग्रेट करके एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस किया था। Animals migrate with change of season, जैसे मौसम बदलता है वैसे एनिमल्स माइग्रेट करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह जाना शुरू कर देते हैं। They migrate to find warmer weather, better food supply और safe place to give birth to their young. अगर उनके एरिया का टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है, ठंडा पड़ने लगता है, तो एनिमल्स ऐसे एरिया में भागते हैं जहाँ का टेम्परेचर गर्म हो। जब फूड सप्लाई का कमी होता है तो एनिमल्स नए एरिया में जाते हैं ताकि उनको फूड मिल सके, और अपने बच्चे को जन्म देने के लिए भी वो दूसरे एरियाज में जाते हैं ताकि उनको प्रॉपर क्लाइमेटिक कंडीशन मिल सके। Animals do not follow a map और GPS, they know which direction to follow. Animals के पास हमारे तरह कोई मैप या जीपीएस नहीं होता है, उनको किस डायरेक्शन में जाना है उनको पता होता है। They learn this from their parents and have a special sense. Direction के बारे में वो अपने पेरेंट्स से सीखते हैं और इसके लिए उनके पास एक स्पेशल सेंस होता है जिससे उनको ऑटोमेटिकली सब कुछ पता चल जाता है। यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, जैसे कि कैरिबू नाम का एक एनिमल होता है जो कि स्नो कवर्ड एरियाज में रहता है। ये माइग्रेट करके वार्मर एरियाज़ की तरफ बढ़ते हैं। उसी तरह से वाइल्ड बीस्ट नाम के एनिमल्स होते हैं जो कि अफ्रीका में पाए जाते हैं। ये माइग्रेट करते हैं ग्रीन पास्चर के सर्च में, हरे घास के मैदान को खोजने में ये लोग माइग्रेट करते हैं और माइग्रेशन के बीच में इनको क्रोकोडाइल से भरे हुए रिवर्स को भी क्रॉस करना पड़ता है। This great migration is known as one of seven wonders of natural world. इनके माइग्रेशन को दुनिया के सात प्राकृतिक अजूबों में गिना जाता है। एनिमल्स में माइग्रेशन क्यों होता है उसके बारे में एक लाइन में आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, आपको इतना लिखना पड़ेगा। फाइनली हमने और आपने मिलकर इस चैप्टर के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। इसका क्वेश्चन आंसर का वीडियो आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा, आप उसको भी देख लीजिएगा। और आपको किस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन चाहिए उसके बारे में भी आप कमेंट में लिखकर बताइएगा। ऐसे और भी वीडियोस बनाने के लिए आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, इसीलिए प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल के बारे में अपने दोस्तों को बताइए। और इन सब के बदले में हम आपकी पढ़ाई को और भी इजी और इंटरेस्टिंग बनाते रहेंगे। अब तक आपके Social Science के जितने भी चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करवा दिया है उनके वीडियोस को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।